नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में संगम नगरी प्रयागराज में पिछले दो महीने से धरने पर बैठी मुस्लिम महिलाओं पर अब पुलिस ने सख्ती बरतना शुरू कर दिया है। दो महीने में दो एफआईआर दर्ज कराने के बाद पुलिस ने अब धरने पर बैठी महिलाओं को बॉन्ड भरने का नोटिस भेजना शुरू कर दिया है। इन प्रदर्शनकारियों को शांति व्यवस्था बरकरार रखने के लिए पांच लाख रुपए का बॉन्ड भरना होगा। बॉन्ड भरने पर इन प्रदर्शनकारियों के खिलाफ गिरफ्तारी समेत दूसरी कार्रवाई की चेतावनी भी दी गई है। इससे पहले तीन मार्च को ही 100 नामजद समेत ढाई सौ लोगों के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज की जा चुकी है। दूसरी तरफ एफआईआर दर्ज होने और नोटिस जारी होने के बावजूद महिलाएं अपना आंदोलन खत्म करने को कतई तैयार नहीं है।
हमारे यहाँ जितने भी आंदोलनरत महिलाएँ हैं, सबका यही कहना है कि हम जब तिरपन दिन से यहाँ की शांति व्यवस्था बनी हुई है तो ये आगे भी बनी रहेगी। इस बात का आश्वासन कल उन्होंने एसपी सिटी को ही दे दिया था कि ये आंदोलन वैसे ही सुचारू रूप से चलता रहेगा। यहाँ पे हम होली भी मनाएँगे, हो सकेगा तो ईद भी मनाएँगे, बकरीद भी मनाएँगे और ऐसे ही शांतिपूर्वक बैठे रहेंगे, क्योंकि हमारी लड़ाई सरकार से सीधी है और सरकार जब तक इस कानून को वापस नहीं ले लेती हम ऐसे ही बैठे रहेंगे।
हम लोग ने तो कोई भी हिंसा का काम नहीं किया। हम लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं जो कि मेरा अधिकार है और हम अपने अधिकारों के लिए ही लड़ रहे हैं, अपने हक के लिए लड़ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि हम लोग यहाँ पे मनोरंजन के लिए आए हैं, हम लोग अपना घर बार छोड़ के आए हैं। ये सोचिए सरकार को, ये जो सरकार बोलती थी कि हम महिलाओं का साथ देंगे, हम उनको सशक्तिकरण दे रहे हैं, तो कहिए महिला का सशक्तिकरण हो चुका है, अब वो क्यों नहीं हम लोगों को पूछ रही है?
हम लोग यहाँ पे तो कोई हिंसा करने वाले हैं नहीं। और जहाँ तक ये बात है कि हम ये धरना प्रदर्शन ख़त्म कर दें, ये कैसे ख़त्म हो सकता है? जिस चीज़ के लिए हम लोग बैठे हैं यहाँ पे, आप देखिए इतनी धूप है, इतनी गर्मी हो रही है, गर्मी में औरतें बैठी हैं, अपने बच्चों को लेकर के बैठी हैं। कोई बड़ी बात होगी तभी ना हम लोग बैठे हैं, बड़ी बात से ही बैठे हैं। हम कैसे धरना प्रदर्शन ख़त्म कर सकते हैं? हम नहीं कर सकते। और शांति, शांति यहाँ हमेशा बनी रहेगी। आप देखेंगे यहाँ कोई दंगा नहीं होगा, यहाँ होने ही नहीं देंगे हम लोग दंगा। यहाँ पे दंगा, दंगा वहीं पर होता है जहाँ दंगा कराया जाता है।
और इसी खबर पर सीधा रुख करते हैं प्रयागराज से हमारे सहयोगी मोहम्मद मोइन का, उनसे जानकारी लेते हैं। मोइन, आप कहाँ खड़े हैं ये बताइए और इसके साथ ये भी जरूर बताइए कि ये पांच लाख बॉन्ड भरने के लिए नोटिस भेजा जा रहा है, इस बारे में डिटेल क्या है?
जी बिल्कुल, अगर बात करें संगम नगरी प्रयागराज की तो यह बिल्कुल दिल्ली के शाहीन बाग की तर्ज पर 12 जनवरी से शहर का जो रोशन बाग का इलाका उसके मंसूर पार्क में धरना चल रहा है। मुस्लिम महिलाएं इस धरने की अगुवाई करती हैं, महिलाएं अपने बच्चों के साथ यहाँ पर आती हैं और चौबीसों घंटे ये धरना चलता रहता है।
आज इस धरने का पचपनवा दिन है। तकरीबन दो महीने हो गए हैं। पुलिस और प्रशासन ने कई बार इन्हें समझाने की कोशिश की, कई बार इनसे ये अनुरोध किया कि बोर्ड की परीक्षाएँ चल रही हैं, महाशिवरात्रि का त्यौहार है, लेकिन वो नहीं माने। लेकिन अब होली से ठीक पहले उन्हें एक बार फिर से समझाने की कोशिश की गई और जब महिलाओं ने साफ तौर पर हटने से इनकार कर दिया तो अब उन पर सख्ती बरतना शुरू कर दिया गया है, उन पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया गया है। सबसे पहले ढाई सौ महिलाओं के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई और उसके अगले दिन से उनको नोटिस जारी की गई।
हम्म।
नोटिस जारी कर उनको ये कहा गया कि उन्हें शांति भंग का खतरा है उनसे, इसलिए वो पांच लाख रुपए का बॉन्ड भरें और इस बात का एफिडेविट दें कि उनके प्रदर्शन से, उनके बाहर निकलने से कानून व्यवस्था को और शहर के अमन चैन को कोई खतरा नहीं होगा। अगर नोटिस का जवाब नहीं दिया जाता है, बॉन्ड नहीं भरा जाता है, तो अफसरों का ये कहना है कि इन महिलाओं की गिरफ्तारी हो सकती है और इनके खिलाफ कोई दूसरी कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है।
हम्म।
हमने इस बारे में जब धरने पर बैठी महिलाओं से बात किया तो उन्होंने कहा कि वो जेल जाने को तैयार है।
लेकिन मोइन, ये देखा गया है, ये देखा गया है कि जब कभी भी बिल्कुल, वो तो वो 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 बाइट चली है, महिलाओं की बातें सुनाई हमने दर्शकों को, वो तो नहीं लग रहा है पीछे हटने वाली हैं, वो तो ईद तक यहीं मनाने की, बकरीद यहीं मनाने की बात कह रही हैं। मान लीजिए अगर अगला स्टेप गिरफ्तारी होता है तो गिरफ्तारी के बाद हमने देखा था कि कानपुर में बड़ी अच्छी तस्वीरें नहीं आई थी। जब कभी भी धरना प्रदर्शन से उठाने की कोशिश की जाती है तो माहौल बिगड़ा ही है। किस तरीके की स्ट्रैटेजी है?
जी बिल्कुल, जैसा महिलाओं ने साफ तौर पर कह दिया है कि वो चाहे गिरफ्तारी उनकी की जाए, चाहे जेल भेजा जाए, लेकिन वो आंदोलन खत्म नहीं करेंगे। प्रशासन ने भी दूसरी कई जगहों पर हुए उपद्रव से सबक लिया है और वो नहीं चाहता कि कोई टकराव की नौबत आए, इसलिए समझा बुझा करके म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के जरिए धरने को स्थगित कराने की बात कही जा रही है और प्रशासनिक अमला लगातार बातचीत कर रहा है, जो लोग धरने की अगुवाई कर रहे हैं उन्हें समझा रहा है और जो पुलिस और प्रशासन के अफसरान हैं वो खुद कई बार धरना स्थल पर गए, उन्होंने माइक से लोगों से अनुरोध किया कि उनके इस धरने की वजह से शांति व्यवस्था को खतरा पैदा हो रहा है, इसलिए धरना खत्म कर दिया जाए। प्रशासन भी ये जानता है कि अगर सख्ती की गई, अगर लाठी चलाई गई, अगर गिरफ्तारी की गई तो कानपुर और दिल्ली जैसे हालात यहाँ भी हो सकते हैं। इसलिए सख्ती बरतने से पहले सिर्फ एक संदेश दिया जा रहा है और लोगों से बार-बार ये अपील की जा रही है कि आप जो धरना स्थल है उसे खाली कर दीजिए, क्योंकि इससे लोगों को दिक्कतें हो रही हैं।
हम्म।
हालांकि यहाँ पर हालात वैसे नहीं है कि ट्रैफिक जाम हो, हालात ऐसे नहीं है कि लोगों को आवाजाही में दिक्कत हो, लेकिन एक तनाव का माहौल जरूर है आसपास के इलाके में।
चलिए। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
जो मंसूर पार्क का इलाका है जहां पे धरना चल रहा है, वहाँ तनावपूर्ण माहौल जरूर रहता है।
और अब त्योहारों की बिल्कुल त्योहारों का मौसम भी आ रहा है और ये सारी चीज़ें भी कहीं ना कहीं सिक्योरिटी के लिहाज से भी अब प्रेशर है। लेकिन क्या इसका रास्ता ये बॉन्ड है, ये नोटिस है या फिर कम्युनिकेशन है? और कम्युनिकेशन है तो वो काम क्यों नहीं कर रहा है? तमाम सवाल प्रशासन के सामने जस के तस बने हुए हैं। देखते हैं आगे एक्शन क्या होता है मोइन। बहरहाल आपका शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए।